नेशनल मीडिया channel news 18 की रिपोर्ट के मुताबिक चतुर्वेदी जी की बेटी की शादी में अहिरान वाला गाना नहीं बजा तो फिर 50 यादवों ने आकर के हाथ पैर तोड़ दिया, माथा उथा फाड़ दिया। नमस्कार, मैं prince kumar singh और आप देख रहे हैं positive India. दरअसल ये खबर chapra से आ रही है और न्यूज़ 18 ने एक रिपोर्ट पेश की है। उस रिपोर्ट के मुताबिक chapra के मढ़ौरा थाना के शिवहरिया गांव में चतुर्वेदी जी की बेटी की शादी थी, बाराती आए हुए थे, गाना बज रहा था, ऑर्केस्ट्रा की व्यवस्था थी जो कि आजकल हर एक शादियों विवाह में होता है। ऑर्केस्ट्रा की तमाम व्यवस्था थी, नचनिया की व्यवस्था थी, डांसर आए हुए थे, सिंगर आए हुए थे। इसी दौरान बाराती आती है और जब दरवाज़ा लगने की बारी आती है तो ऑर्केस्ट्रा पे जब अहिरान वाला गाना बजाने की डिमांड की जाती है और बताया जा रहा कि संतोष yadav नाम का एक व्यक्ति कहता है कि अहिरान वाला गाना बजेगा और अहिरान वाला गाना नहीं बजाने पर चतुर्वेदी जी की बेटी की शादी में भयंकर मार हो जाता है। दरअसल आपको बताते चले कि संतोष yadav जो कि नाम बताया जा रहा है वो अहिरान वाला गाना बजाने की डिमांड करता है और गाना नहीं बजाया जाता है तब कहा सुनी होती है और कहा सुनी में बात गाली गलौज तक पहुंचती है। गाली गलौज तक बात पहुंचने के बाद बात देखने तक पहुंच जाती है कि हम तुमको देख लेंगे। इसके बाद संतोष yadav मुंह मतलब बना करके वहां से चले जाते हैं और फिर कुछ देर के बाद वे अपने साथ 40 यादवों को लेकर के आते हैं। 40 yadav लाठी से लैस होते हैं। फिर चतुर्वेदी जी की बेटी के शादी में कोहराम मच जाता है और ऑर्केस्ट्रा की जगह दूसरा ऑर्केस्ट्रा बजना शुरू हो जाता है। घराती बाराती सबके बीच भयंकर मारपीट होती है जिसमें कई लोगों का सर फट जाता है, कई लोगों का हाथ चोटिल हो जाता है, कई लोगों का पैर टूट जाता है और बहुत सारे लोग, बताया जा रहा कि दर्जनों लोग इस मारपीट में चोटिल हो जाते हैं। बताया ये भी जा रहा कि महिलाएं भी इस घटना में चोटिल हो जाती हैं और उसके बाद मामला थाने तक पहुंचता है, पुलिस को इसकी सूचना दी जाती है, पुलिस घटनास्थल पर पहुंचती है और शादी ब्याह को किसी भी तरीके से संपन्न कराया जाता है। वहीं मढ़ौरा थाना के थाना प्रभारी ने बताया है कि मामले की गहन छानबीन चल रही है, जांच चल रही है और जैसे ही जांच पूरा होगा तब ये बात खुलकर पता चल पाएगा, सामने आ पाएगा कि आखिर गलती किसकी थी। आखिर संतोष yadav जिसका नाम बताया जा रहा उसने गलती की है या फिर चतुर्वेदी जी की तरफ से गलती हुई है, ये मामला जांच का विषय है और इस पर जांच के बाद ही कुछ कहा जाएगा। हालांकि ऐसी खबरें तमाम जगहों से आती रहती है कि दरअसल शादी ब्याह में गाना बजाने को लेकर मारपीट होती है। वहीं कुछ दिन पहले एक चमर टोली जिसको कहा जा रहा है, वहाँ पर ahiran वाला गाना बजाया जाता है और चमार के लोई, आटा के लोई, कौन टोई, इस प्रकार का गाना बजाया जाता है, जिसमें चमर टोली और yadav टोली के बीच भयंकर मारपीट होती है। और ऐसे जो गाने बजाए जाते हैं, अगर आप देखा जाए तो सामाजिक नज़रों से तो ये गाने जो कि जाति आधारित वाले गाने जो बनाए जाते हैं, इस गाने के कारण ही जाति वैमनस्यता ज़्यादा फैलती है। और दरअसल इन गानों में होता क्या है, चाहे आप किसी जाति सब पर आप ले लीजिए, आजकल हर एक जाति पर गाना गाया जाने लगा है। अपने अपने जो भी स्टार है, जो भी गायक हैं, वे अपने अपने जाति को ऊंचा दिखाने के लिए और दूसरी जाति को नीचा अपने गानों के जरिए दिखाते हैं और इसी के कारण मारपीट होती है, जाति वैमनस्यता फैलती जा रही है। वहीं आपको बताते चले कि bhojpuri को बहुत ज़्यादा गंदा किया जा चुका है, चाहे वो पवन सिंह हो या फिर खेसारी लाल yadav हो, लगातार ये दोनों आपस में लड़ते रहते हैं। पवन सिंह का अभी ही एक अश्लील गाना आया है जो कि काफ़ी ज़्यादा अश्लील है, जबकि पवन सिंह के फैंस उनसे काफ़ी नाराज़ चल रहे हैं। और पवन सिंह ऐसे अश्लील गाने पहले नहीं गाते थे, लेकिन अब पवन सिंह ढोरी स्टार को जो है प्रमोट कर रहे हैं। और जो भी हैं, जो भी सिंगर लोग हैं, ये सब लोग जाति वैमनस्यता को फैलाते हैं। एक बार Bihar पुलिस ने इनके खिलाफ एक नोटिस भी जारी किया था और उन्होंने बताया था कि अब जो भी लोग ऐसे गंदे गाने गाएंगे उन पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। हालांकि अब Bihar पुलिस कहाँ है जो कि उनको ये गाने नहीं दिखते हैं, ये भी एक जांच का विषय है कि आखिर Bihar पुलिस इन लोगों पर कार्रवाई क्यों नहीं करती। आजकल bhojpuri में इतनी ज़्यादा अश्लीलता बढ़ती जा रही है और इतनी ज़्यादा महिलाओं के अंग पर गाना गाया जाता है और इतनी अश्लील अश्लील गाने गाए जाते हैं जिसे आप सुन नहीं सकते। वहीं आपको बताते चले कि अश्लील गानों के बारे में जब गायकों से सवाल पूछा जाता है तो गायकों का ये कहना होता है कि यही डिमांड आती है तो यही सप्लाई की जाती है। दरअसल उनका ये आरोप वे लोग दर्शकों पर लगा देते हैं कि दर्शक अगर सुनते नहीं हैं तो फिर मिलियंस में व्यूज़ कहाँ से आते हैं। वहीं अगर देखा जाए तो इसी अश्लील गानों पर लड़कियां, महिलाएं अपने भाइयों की शादी में, अपने चाचाओं की शादी में, अपने परिवार के लोगों की शादी में सड़क पर अश्लील गानों पर ठुमके लगाते नजर आती है। लेकिन अब Bihar सरकार को इन लोगों पर कार्रवाई करनी चाहिए जो भी जाति आधारित गाना गाते हैं, जो भी अश्लील गाना गाते हैं, इन लोगों पर अगर कार्रवाई नहीं होगी तो bhojpuri दूषित होता रहेगा। और आज अगर Bihar अगर बदनाम हो रहा है तो इस bhojpuri गानों के कारण ही बदनाम हो रहा है। अगर आप Bihar से अगर बाहर जाते हैं, bhojpuri की अगर चर्चा करते हैं तो bhojpuri सिनेमा के जो किया जाता है तो bhojpuri सिनेमा को पॉर्न सिनेमा के कैटेगरी में रखा जाता है। ढोरी चोली से आगे bhojpuri बढ़ नहीं पाया है और bhojpuri को इन लोगों ने, आज के गायकों ने या फिर सितारों ने बदनाम करके रख दिया है। वहीं मैथिली जैसी लोग भी हैं जो कि अच्छी मैथिली ठाकुर हैं, ये लोग अच्छे गाने गाते हैं, या फिर हेमा पांडे हैं, ऐसी बहुत सारी गायिकाएँ हैं जिनके गाने में bhojpuri की मिठास नज़र आती है। लेकिन ये टुनटुन yadav हो या फिर ऐसे बहुत सारे लोग हैं, सिर्फ ये yadav ahiran की बात ही नहीं है, चाहे आप किसी भी जाति में ले लीजिए, हर एक जाति से अब ऐसे गायक उभर के सामने आ रहे हैं जिनको न सुर का पता है न ताल का पता है, लेकिन एक जाति आधारित गाना गाते हैं कि बाबू साहेब के बेटा फलना करी तो ऊ चिलना करी, ऐसे ऐसे गाने बनाए जाते हैं जिसको लेकर समाज दूषित हो रहा है। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है? आप अपनी राय comment में ज़रूर दीजिएगा। क्या आप चाहते हैं कि इन अश्लील गानों को बंद किया जाना चाहिए? क्या Bihar पुलिस को इन पर कार्रवाई करनी चाहिए? अगर आप लोग इस बात से सहमत है या असहमत है, अपनी प्रतिक्रिया comment बॉक्स में ज़रूर दें। जुड़े रहे हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत, जय Bihar.